हिंदी भाषा के जाने माने लेखक और कवि मंगलेश डबराल का बुधवार को कोरोना की चपेट में आकर निधन हो गया। कोरोना संक्रमित होने के बाद उनकी हालत गंभीर बनी हुई थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हालत नाजुक होने पर उन्हें गाजियाबाद में वसुंधरा के एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया था। हालत और बिगड़ी तो उन्हें AIIMS में भर्ती कराया गया। AIIMS के आईसीयू में इलाज के दौरान उन्होंने दम तोड़ दिया। मंगलेश डबराल समकालीन हिंदी कवियों में सबसे ज्यादा लोकप्रिय थे। डबराल का जन्म चौदह मई उन्नीस सौ उनचास को उत्तराखंड में टिहरी गढ़वाल के काफल पानी गांव में हुआ था। उन्हें Sahitya Academy पुरस्कार से भी नवाजा गया था। डबराल की शिक्षा दीक्षा देहरादून में हुई थी। दिल्ली आकर हिंदी पैट्रियट, प्रतिपक्ष और आसपास में काम करने के बाद वे भोपाल में मध्य प्रदेश कला परिषद भारत भवन से प्रकाशित साहित्यिक त्रैमासिक पूर्वाग्रह में सहायक संपादक रहे। उन्होंने इलाहाबाद और लखनऊ से प्रकाशित अमृत प्रभात में भी कुछ दिन नौकरी की। सन उन्नीस सौ तिरसठ में उन्होंने जनसत्ता में साहित्य संपादक का पद संभाला। कुछ समय सहारा समय में संपादन कार्य करने के बाद इन दिनों वे नेशनल बुक ट्रस्ट से जुड़ गए थे। मंगलेश डबराल के पांच काव्य संग्रह प्रकाशित हुए हैं। पहाड़ पर लालटेन, घर का रास्ता, हम जो देखते हैं, आवाज भी एक जगह है और नए युग में शत्रु। इसके अतिरिक्त इनके दो गद्य संग्रह लेखक की रोटी और कवि का अकेलापन के साथ ही एक यात्रा वृत्त एक बार आयोवा भी प्रकाशित हो चुके हैं। जन सरोकारी साहित्यकार और वरिष्ठ पत्रकार मंगलेश डबराल का जब तक इलाज चलता रहा, सोशल मीडिया पर उनके परिचित और प्रशंसक उनके जल्द स्वस्थ होकर लौटने की कामना से संबंधित पोस्ट डालते रहे, पर मंगलेश डबराल अस्पताल से घर न लौट पाए। कवि के रूप में चर्चित मंगलेश डबराल लंबे समय तक पत्रकारिता जगत से भी जुड़े रहे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर कोई सवाल और सुझाव है तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देश और दुनिया की ताज़ा तरीन खबरों की अपडेट्स के लिए हमारे चैनल LokmatHindi को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो जरूर कर लीजिए।